प्लूपीं दोस्तों सागेत आपका हमारे शेनल पर आपकी फेवरे सीरियल गुम है किसी के प्यार में पत्र लेखा लगाएगी वीराट पर इल्जाम तो दूसरी तरफ पड़ेगा उसे एक चौरदार धपर दरसल अब यहां पर जो पत्र लेखा को आशिरवाद मिल दिया है वो भी वीराट और सही की पूझा में तो वहां पर इसी को खेल खेलती नजर आएगी अब यहां देखने को मिलेगा कि वीराट को अपनी तरफ वापस करने के लिए वो सही के दिल में कुछ गलत फेमिया क्रियेट करना चाहती है तो वही भई समराट को तो पहले से ही पता ह कि वीराट को चाहती है पत्र लेखा लेकिन उसे ये भी पता है कि वीराट उसे नहीं चाहता है वीराट तो अब सही से ही प्यार करता है कि यहां पर चलेगा अब पत्र लेखा का जूटा प्रेगनेंसी का ड्रामा और यह दिमाग में उसके उस मंदिर की पूझा की रस्म के बास से ही उपज लेता है शुरू होगा अब जूटे प्रेगनेंसी का ड्रामा जिसके बाद निया पर समराट के होश उड़ जाते हैं क्योंकि उसे लगता है कि क्या सच में अभी भी विराट और पत्र लेखा के बीच में कोई रिष्टा है उसके बाद यहां समराट को एक तरह से शक होने लगेगा इन दोनों के रिष्टे पर तो दोसरी तरफ यहां पर सई भाणा फोड ही देगी कि पत्र लेखा कोई प्रेगनेंट नहीं है जिसके चलते हैं यहां पर पत्र लेखा इस बच्चे का जूटा इलजाम विराट पर लगाते नजर आएगी और यहां पर वो यह साबित करने की कोशिश करेगी कि वो सच में प्रेगनेंट है और वो विराट के बच्चे की मा बनने वाली है जिसके बाद कहानी में आएगा इंटरस्टिंग मोड और यहां पर फित पत्र लेखा को जोड़दार थपड़ बारने वाली है सही क्योंकि उससे पता है कि विराट के दिल में उसके लिए कुछ भी नहीं है और वो तो प्रेगनेंट भी नहीं है और वो जूट ही अब विराट सर को फसाने की सही और विराट के बीच में गलत वेविया क्रियेट करने की कशिश कर रही है तो भाई पत्र लेखा अब बुरी तरह से फसने वाली है इस जूटी प्रेगनेंसी के चकर में और अब उसका बहुती बुरा हाल होने वाला है